हेलो बच्चों, वेलकम बैक। मैं हूं खैरुल और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं यूनिट्स एंड डायमेंशन का जो फिफ्थ लेसन है वो पढ़ेंगे, है ना। तो इस फिफ्थ लेसन से पहले हमने चार लेसन को कंप्लीट कर चुके हैं। चार लेसन जो जो हमारा पहला है यूनिट्स क्या है वो पढ़े थे, फिर dimensional analysis के बारे में पढ़े थे। dimensional analysis बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने ये बताया। और फिर dimensional analysis में तीन पार्ट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, तीन एप्लीकेशंस हमने पहले पढ़ चुके हैं। अभी वाले में हम लोग पढ़ने वाले हैं finding dimensions of physical constants. जैसे हमने Physical constant, जैसे मैंने प्रीवियस क्लासेस में मैंने आपको रिलेशन जब बताया था, इस सिचुएशन में मैंने यहाँ पे K under root L divided by G ऐसा टाइप का बताया था। तो इस सिचुएशन में एक कांस्टेंट हुआ करता था, दैट इज के। तो मैंने वहां पे बोला था कि ये के का जो डायमेंशन है वो डायमेंशनलेस है, के is the dimensionless quantity है। बट यहां पे आप सोच रहे होंगे कि सर यहां पे आप तो बोल रहे हो Physical constant का डायमेंशन निकालने का कोशिश कर रहे हैं हम लोग इस वाले लेसन में, तो कैसे हो सकता है? हाँ, यहाँ पे कंडीशन है जो Physical constant, कौन-कौन Physical constant का हम डायमेंशंस निकालेंगे, कौन-कौन सा हम निकाल नहीं सकते, वो चीज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिर लिमिटेशन ऑफ dimensional analysis पढ़ेंगे, फिर सफिक्स प्रीफिक्स वाले बातें हम थोड़ा बहुत कर लेंगे। आपको यहाँ पे इस लेसन में एंड तक इस वीडियो को देखना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे JEE का सवाल मैं कराने वाला हूं और JEE का सवाल आपको पता चल जाएगा कि आप कितना कॉन्फिडेंस में आप करा सक-, कर सकते हो और आपका जो, अ, कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो बढ़ते रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। हाँ तो बच्चों यहाँ पे हमारा है पहला लेसन जो चैप्टर है, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे finding the dimension of physical constant. ये हम कौन कौन सा Physical constant का डायमेंशन हम निकालेंगे वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बोला इन एक्सप्रेशन, कोई भी एक्सप्रेशन में वो Physical constant हम यूज कर रहे हैं, अगर वो नोन टू अस है तो फिजिकल हम लोग को उस सिचुएशन में principle of homogeneity के हेल्प से हम इसका डायमेंशन निकाल सकते हैं। मतलब जैसे कि एक एक्सप्रेशन मैं आपको बता देता हूं, जैसे आप देख सकते हो F इक्वल्स टू हम F V equals to mu A D V upon D X बोल सकते हो, या आपका हो गया विस्कस फोर्स का, या आपका नोन नहीं है लेकिन आपको एक ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पता है, उस सिचुएशन में आप लिखते थे M one M two divided by R square, but here G is known as a gravitational constant. ये आप जानते हो, आपने बचपन से पढ़ा है, बात समझ में आ रहा है कि नहीं? बचपन में ये आप पढ़ चुके हैं। फिर आप बोल सकते हो P V equals to N R T, यहाँ पे आप बोल सकते हो ये आर हमारा ग्रेविटी, ये आपका गैस कांस्टेंट है। तो ये सारे चीज है। और एग्जांपल मैं आपको और भी बता देता हूं, जैसे इलेक्ट्रिक फोर्स हो गया, मान लो one by four pi epsilon naught हो गया Q one Q two divided by R square. तो इस सिचुएशन में जो एप्सिलॉन नॉट है वो हमारा हो जाता है परमिटिविटी। ये क्या हो जाता है? परमिटिविटी। ये क्लास ट्वेल्थ में, क्लास ट्वेल्व में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर है, पहला चैप्टर में आपको इसके बारे में पता चलेगा।
आ, तो यहाँ पे अभी जो, आ, जो लेसन हम यहाँ पे पढ़ेंगे, आपको इतना जरूरी नहीं है कि सारे के सारे चीज आपको जानना चाहिए, ये एप्सिलॉन नॉट चाहिए। आपको एक्सप्रेशन है पता है, उसका डेफिनेशन नहीं पता होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एक्सप्रेशन पता है तो आप कर सकते हो। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? तो यहाँ से एक एक करके हम लोग डायमेंशन, अ, इसका निकालते हैं Physical constant का। तो चलिए पहला एक एक्सप्रेशन ले लेते हैं। मान लो हमने अभी अभी एक्सप्रेशन जो हमने बात किया था, जैसे क्वेश्चन मान लो find the dimension of eta, इस ईटा का डायमेंशन हमें निकालना है, where eta is coefficient of viscosity, मैं बोल रहा हूं viscosity, viscosity coefficient है। तो वो एक्सप्रेशन आपको इज गिवन एज, uh, जो ये हमारा फोर्स दिया हुआ है, this is viscous force, that viscous force between two layers of water equals to minus eta A dv upon dx है। तो अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये क्या-क्या चीज है। ये जो मैं dv upon dx बोल रहा हूं, ये मेरा हो गया वेलोसिटी ग्रेडियंट। क्या है ये? Velocity gradient. As we know gradient means what? Slope. Gradient means what? Slope. Something divided by space is called gradient. जैसे आप बोल सकते हो dv upon dx is gradient हो गया, तो ये हमारा स्लोप है। तो ये स्लोप में हम यहाँ पे इसका डायमेंशन अगर आपको चाहिए, आपको पता है, तो आप यहाँ से निकाल सकते हो dv upon dx means velocity divided by distance. That means velocity को आप लिख सकते हो L, ये लिख सकते हो डिवाइडेड बाय आप L लिख सकते हो। इसका मतलब वेलोसिटी ग्रेडियंट का डायमेंशन आपको T इनवर्स हो गया। मैं अब यहाँ पे डायमेंशन इसका क्यों निकाल रहा हूं, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं। अब यहां से एरिया बन जा रहा है, ये, ये हो गया आपका फोर्स बन गया। अब आपको चाहिए इसका जो ईटा है उसका dimensional analysis करके आपको निकालना है कि उसका डायमेंशन क्या होगा। अगर इसका डायमेंशन हमें निकालना है तो बाकी जो Physical Quantities है, बाकी जो Physical Quantities है इस एक्सप्रेशन में, ये सारे क्वांटिटी का अगर मेरे को डायमेंशन पता है तो मैं इसको निकाल सकता हूं बहुत ही ज्यादा आसानी से। तो here F V is called viscous force, तो हम लिख सकते हैं force M L T minus two. अरे ये निकाल सकते हैं कि नहीं बोलो भाई। फिर एरिया का क्या होता है, एल टू होता है। एरिया का क्या होता है, एल टू होता है। फिर वेलोसिटी ग्रेडियंट को मैंने अभी अभी बोला, वेलोसिटी ग्रेडियंट का भी गिवन है, टी इनवर्स हो गया। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? ये तीनों को एक साथ लो और आप इसको लेके आगे बढ़ो। ईटा का वैल्यू आप क्या लिख सकते हो इस वाले एक्सप्रेशन से, F V, F V divided by आप बोल सकते हो A into D V upon D X. तो यहाँ पे सबका एक्सप्रेशन लिख लो। अगर आप ईटा का एक्सप्रेशन आप निकालना चाहते हो तो expression of force divide, dimension of force divided by dimension of A divided by dimension of velocity gradient. आप यहां से इसको निकाल सकते हो वेलोसिटी ग्रेडियंट। अब यहाँ पे पुट कर लो, फोर्स का dimension M L T minus two हो गया। आपको इससे समझा रहा हूं इसीलिए आपको थोड़ा टाइम लग रहा है, और ये टी इनवर्स हो गया। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो। अब यहां से एम तो एम है, एल यहाँ से ऊपर वन है नीचे टू है, तो जैसे हम लोग यहाँ पे ये जानते हैं एम डिवाइडेड बाई ऐसे a to the power n लिखते हैं, तो इसको क्या लिखते हैं, एम माइनस एन लिखते हैं कि नहीं। तो इस सिचुएशन में भी आपको ऐसा ही कुछ मिलेगा। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो वन माइनस टू मतलब माइनस वन, और यहाँ पे टी ऊपर चला जाएगा तो अगेन वही t minus two minus one मतलब माइनस वन बन जाएगा। तो I hope ये वाला रिजल्ट आपको समझ में आ गया मैंने क्या बताया आपको, है ना। तो अब बच्चों यहाँ पे हम लोग दूसरा क्वेश्चन को देखेंगे जिसको हम लोग बोल रहे हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, gravitational constant का हम निकालते हैं M one M two divided by R square. तो आप देखो ये एम वन एम टू ये मासेस है, ये आपका डिस्टेंस है, ये आपका फोर्स है। हमें जी का डायमेंशंस चाहिए, आपको जी का डायमेंशंस पूछा। अगर जी का डायमेंशंस आपको निकालना है तो आप क्या कर सकते हो, फोर्स का डायमेंशन मल्टीप्लाइड इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये आर उस टाइप पे चला जाएगा, ये आर स्क्वायर हो गया डिवाइडेड बाई एम वन का dimension divided by M two का डायमेंशन। अब यहाँ से फोर्स का डायमेंशन, आर का डायमेंशन और एम का डायमेंशन, तो मैं यहाँ पे आपको पुट करके बता देता हूँ। ये फोर्स का जो डायमेंशन है वो M L T minus two हो जा रहा है, और ये आपका जो आर स्क्वायर का डायमेंशन है वो एल टू हो जा रहा है, क्योंकि R square is the distance है ना, ये डिस्टेंस स्क्वायर मतलब एल, एल का स्क्वायर हो जा रहा है, है ना। तो ये यहाँ पे हम लोग शॉर्ट करके लिख रहे हैं एम वन है और या फिर एम टू है, ये दोनों का भी क्या हो रहा है हमारा डायमेंशन एम हो रहा है। तो यहाँ पे आप पुट कर दोगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा, ये बोल सकते हो M L T minus two और यहाँ पे अगेन एल टू हो जा रहा है, और फिर आप यहाँ पे एम टू बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे मास दो दो है। तो अगेन आप यहाँ से देख सकते हो, ये मैंने ऐसा बोल लिया कि सॉरी ये मैंने इसको लिखने की कोई जरूरत ही नहीं है, एम माइनस वन चला जाएगा, ये टू है और इधर वन है, और यहाँ पे एल का क्यूब हो जाएगा और टी पावर माइनस टू हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ से आपको ये पता चल गया इसका जो gravitational constant है, इस gravitational constant का जो डायमेंशन है वो आपने निकाल लिया था, उसमें कोई शक वाली बात नहीं है। यहाँ से आप यूनिट भी निकाल सकते हो, जैसे प्रीवियस लेक्चर में क्लास इसमें हमने देखा इसका जो यूनिट है, इसका विस्कोसिटी का यूनिट भी आप लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो ये मास है, मास का यूनिट केजी है, एल का यूनिट जो पार, एल का यूनिट मीटर है और टी का यूनिट टाइम है। तो यहाँ से आप बोल सकते हो ये हमारा वन है ना, यहाँ पे वन है, ये टू नहीं है। यहाँ पे मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, आप कंफ्यूज मत हो जाना। ये हमारा वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है। तो अगला इसमें चले जाते हैं, ये हमारा इसमें भी यूनिट आप निकाल सकते हो अपने हिसाब से, है ना, देख सकते हो। हमें dimensional analysis अगर पता हो जाता है सब कुछ हम निकाल सकते हैं, बहुत मजेदार चीज है ये डायमेंशन। तो आईआईटी JEE में ये आया हुआ है, JEE मेन आप देख सकते हो 2019 में एट्थ अप्रैल मॉर्निंग में आया हुआ ये सवाल। इसमें पूछा कि ऐसा यूनिट अब इन इन ऐसा यूनिट dimensions ऑफ दिस आपको निकालना है, इसका डायमेंशंस कितना होगा। सिंपल है भाई, अब देखोगे तो पता चल जाएगा। इस वाले टर्म को हम y पकड़ लेते हैं, फिर मैं यहाँ पे ऐसा बोल लेता हूँ ये epsilon naught divided by mu naught, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। मैं ऐसा थोड़ा इसको मॉडिफाई कर लेता हूँ कि सिंपल बनाने के लिए मैंने ऊपर और नीचे दोनों तरह मैंने क्या करा, एप्सिलॉन नॉट को मल्टीप्लाई कर लिया, ये करा। अब इसको और थोड़ा आसानी से मैं लिख सकता हूं epsilon naught divided by under root mu naught epsilon naught, ये मिला मेरे को। अब एक चीज और बताता हूं जो आप जानते हो, वेलोसिटी स्पीड ऑफ लाइट। आप c इक्वल्स टू क्या जानते हो, स्पीड ऑफ लाइट। एक्चुअल में द सी का वैल्यू आप जानते हो three into ten to the power eight metre per second, ये तो आप जानते हो, कोई बात वाली बात, शक वाली बात नहीं है। लेकिन इसका जो एक्चुअल में सी का जो वैल्यू है, हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, वन डिवाइडेड बाई ऐसा होता है म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट, ये होता है वन बाई अंडर रूट। तो इसका मतलब इस वाले एक्सप्रेशन में ये पूरा टर्म को ही हम सी से रिप्लेस कर सकते हैं। बात समझ में आ रहा है, सी इज द स्पीड. तो यहाँ पे मैं ऐसा करता हूं, थोड़ा मजा कर लेता हूं, ये epsilon naught multiplied by C, तो ये मेरा y का वैल्यू ये मिल गया। अगर मेरे को एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू जो है डायमेंशन है वो पता चल जाए तो मेरे का सवाल कम, ये जो सवाल है वो चुटकी में हो जाएगा। जैसे c का वैल्यू पता है, c तो डायमेंशन वाला होता है, ये ऐसे क्यों, क्योंकि ये स्पीड है, डिराइव्ड क्वांटिटी हमने करा। तो स्पीड को लेके आगे जाते हैं और फिर यहाँ पे हम लोग पहुँचते हैं। जैसे देखो आप यहाँ से हम पहुँचेंगे कहाँ, force, electric force equals to क्या होता है, one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. अब जब आप यहाँ पे ये एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू निकालोगे, ये एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू क्या होता है, एफ ई, जैसा देखो एप्सिलॉन नॉट ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पे मैं एफ ई क्यों लिख रहा हूँ, मैं भी पागल हो गया है ना, मुझे शर्म आ रहा है ये सब क्वेश्चन पूछते हुए, क्योंकि आपको ये सब कुछ पता होना चाहिए, पता भी हो जाएगा। तो F E divided by R square, ये जो वन बाई फोर पाई जो है, फोर पाई ये डायमेंशन लेस है, इसमें लिखो ना लिखो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिर भी मैं लिख लेता हूं, आप बोलोगे सर आपने गलती कर दिया तो कोई बात नहीं। यहाँ पे हमें चाहिए डायमेंशन ऑफ एप्सिलॉन नॉट। अगर डायमेंशन ऑफ एप्सिलॉन नॉट चाहिए तो आपको सारे चार्ज का एप्सिलॉन नॉट, ये क्यू वन क्यू टू क्या है एक्चुअल में चार्जेस है, तो चार्ज का डायमेंशन हो गया टू स्क्वायर, ये फोर पाई का जो डायमेंशन है वो नहीं चाहिए, और फिर फोर्स का डायमेंशन है और यहाँ से जो डिस्टेंस है उसका डायमेंशन है, तो सबका डायमेंशन मैं यहाँ पे पुट कर लेता हूँ और फिर वह वैल्यू आप यहाँ से पुट कर लोगे तो पता चल जाएगा। तो देखो एक्चुअल में जो Q है, एक्चुअल में जो Q है वो हमारा Q होता क्या है, Q is what? Q equals to I into T। तो आप बोलोगे सर मैंने तो ये पढ़ा है, कहाँ पढ़ा? आप क्लास टेंथ में पढ़े थे, क्लास क्लास में क्या पढ़े थे आप? करंट, अब जो करंट है, करंट क्या पढ़े थे? Current flowing is equals to charge flown divided by time interval, charge flown divided by time interval. तो यहाँ पे आप ऐसा बोल सकते हो, मैंने ऐसा क्यों बोला, करंट के साथ इसको रिलेट क्यों करा, क्योंकि हमें ये नहीं पता जो हमने फंडामेंटल क्वांटिटीज पढ़े थे, करंट का ही फंडामेंटल क्वांटिटीज होता है। कूलम एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, कूलम क्या है? एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, ये कूलम है, कूलम एक डिराइव्ड क्वांटिटी। तो इसका जो यूनिट होगा, डायमेंशन होगा, वो ए या फिर आई लिख सकते हो। करंट का मैंने बोला था, यहाँ पे ए लिखा है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे ए लिख दूंगा, कोई शक वाली बात नहीं है। और यहाँ पे टी है तो ये दोनों लिखा, लेकिन यहाँ पे तो स्क्वायर है तो मैं यहाँ पे दो दो करके लिख देता हूँ, ए टू टी टू। और फिर ये एफ का क्या है, M L T minus two, और यहाँ पे आर का भी क्या है, एल स्क्वायर हो जा रहा है। तो अब देखो ऊपर ले आता हूँ, माइनस वन हो गया, फिर यहाँ पे एल माइनस थ्री हो गया, और फिर टी यहाँ पे ये फोर हो जा रहा है और ए टू हो जा रहा है। ये तो हमें समझ में आ गया। अब अगर ये एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूं और यहाँ पे सी का वैल्यू ये मैं यहाँ पे पुट कर दूं, तो दोनों का वैल्यू मल्टीप्लीकेशन के बाद मेरे को क्या मिलेगा, ये फोर्थ वाला ऑप्शन मिल जाएगा। क्या मिलेगा? फोर्थ वाला ऑप्शन। तो fourth option is correct answer. आप देख सकते हो यहाँ पे fourth option will be correct answer. ठीक है, तो ये जो मैंने सवाल कराया ये JEE मेन में आया हुआ है, 19 में आया है, एट्थ अप्रैल में मैंने ये नीचे भी आपको बता दिया है कि एट्थ अप्रैल में आया हुआ सवाल है, है ना। तो आगे देखते हैं और भी मजा आ जाएगा। तो स्पेसिफिक हीट एक कांस्टेंट है, जो हीट कैपेसिटी है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, उसके बारे में हमें बात करना है। एक्चुअली स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होता क्या है ये देखो जरा। क्या चाहिए, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का वैल्यू चाहिए, हमें डायमेंशन चाहिए। इसमें डेफिनेशन आपको पता है नहीं पता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको अगर एक्सप्रेशन पता है तो काम बन जाएगा। तो आप एक्सप्रेशन देखो, फिर यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ एक्सप्रेशन स्पेसिफिक हीट क्या है। मानो कि एक यूनिट मास का, यूनिट मास आप बोल सकते हो, यूनिट ग्राम बोल, वन ग्राम बोल सकते हो या फिर वन केजी बोल सकते हो, उस सब्सटेंस को अगर आप हीट दे रहे हो और हीट देने के बाद आपका जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो रहा है वन डिग्री सेल्सियस। कितना? वन डिग्री सेल्सियस। आपने टेम्परेचर को इंक्रीज कराया, कितना मास का? वन यूनिट मास का, वन केजी मास का या फिर वन केल्विन मास का, है ना। तो आपने जो यूनिट चेंज कराया यूनिट मास का, जो हीट आपको चाहिए, heat required is called specific heat. बात समझ में आ रहा है? तो यहां से स्पेसिफिक हीट को लेके हम आगे बढ़ेंगे तो आपको ये हीट का जो भी वैल्यू आता है वो आता है Q, total heat equals to Q equals to, यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिखा एम एस डेल्टा टी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक। वैसे आपको हीट का चैप्टर है आपका इलेवेंथ में, इस चैप्टर में हम लोग ये सब बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। फिलहाल आपको ये जानकारी होने से ही काम चल जाएगा। Q equals to M S delta T, and here Q is हीट, हीट रिक्वायर्ड, अगर पूरा मास आपको चाहिए, टोटल मास बहुत बड़ा मास है, एम मास का है, तो उसको आप स्पेसिफिक हीट के साथ आप मल्टीप्लाई करोगे। आप उसका टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, मानो कि 70 डिग्री सेल्सियस आप इंक्रीज करा रहे हो या 70 केल्विन आप इंक्रीज करा रहे हो, तो उस सिचुएशन में वो टेम्परेचर का चेंज को भी आप मल्टीप्लाई करोगे ना। तो ये सब करने के बाद आपको एक टोटल हीट मिलता है और total heat equals to M S delta T बनता है। सो एस इक्वल्स टू क्या बनेगा, Q divided by M to delta T, ये बन जाता है। आप इस सिचुएशन में ऐसा कर सकते हो या फिर left hand side right hand side करके भी आप कर सकते हो। हमें एस का डायमेंशन चाहिए, तो एस का डायमेंशन निकालने के लिए क्यू का डायमेंशन आपको पता होना चाहिए, एम का डायमेंशन आपको पता होना चाहिए और डेल्टा टी का डायमेंशन आपको पता होना चाहिए। और यार की क्या है एक्चुअल में, Ki is one type of energy. ये हीट क्या है, heat is form of energy है। हीट क्या है, फॉर्म ऑफ एनर्जी। और एनर्जी एक्चुअल में हम क्या जानते हैं, वर्क जानते हैं। एनर्जी को हम क्या जानते हैं, वर्क जानते हैं। और वर्क को हम क्या जानते हैं, फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्प्लेसमेंट जानते हैं। अगर आपको पता नहीं है तो मैं इसीलिए बोल रहा हूँ, सीक्वेंस में जा रहा हूँ। फोर्स क्या होता है, M L del T minus two, और यहाँ से एल भी है, ये डिस्टेंस भी है ना डी, तो यहाँ पे डी लगा दोगे तो डिस्टेंस का एनर्जी का क्या मिल रहा है, L two minus T two, ये आएगा। तो अब यहाँ से एनर्जी का मैं अगर डायमेंशन लिख दूं M L two T minus two, और ये जो एम है वो क्या है, मास है, तो यहाँ पे मैं एम का कर देता हूँ और यहाँ पे डेल्टा टी मतलब केल्विन होता है, इसको मैं क्या लिख देता हूँ। तो यहाँ पे देखो मास का वैल्यू चला गया, एल का वैल्यू 2 आ गया, टी का वैल्यू माइनस टू आ गया और के का वैल्यू माइनस वन आ गया। बात समझ में आया कि नहीं? तो यही होता है हमारा स्पेसिफिक हीट का जो डायमेंशन है। मेरे ख्याल से ये भी आपको समझ में आ गया है। अगर नहीं आया तो कमेंट करके जरूर बताइए। सोशल मीडिया के थ्रू मेरे साथ जुड़ सकते हो, आप इंस्टा में भी कर सकते हो, एफबी में कर सकते हो, टेलीग्राम में कर सकते हो, है ना। तो हर जगह आप कर सकते हो, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। आगे जाते हैं, जैसे प्लैंक कांस्टेंट हो रहा है, ये प्लैंक कांस्टेंट हम एक्चुअल में हमें मिलता है, एक एनर्जी का फॉर्म होता है जो फोटोन का एनर्जी होता है। ये सारे चीज मैं डिटेल आपको नहीं बताऊंगा, आप नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे और भाग जाओगे यहाँ से, इलेवेंथ छोड़, इलेवेंथ साइंस छोड़ के पता नहीं कहाँ चले जाओगे, है ना। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका फ्यूचर खराब हो जाए, आप इलेवेंथ साइंस छोड़ दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। तो प्लैंक कांस्टेंट जानने से पहले हम बोल लेते हैं कुछ फोटोन एनर्जी बोल के एक टर्म होता है, दैट फोटोन एनर्जी को हम लोग लिखते हैं E equals to H into nu. क्या बोलते हैं, H into nu. एक्चुअली मैं आपको बताता हूं, एक फोटोन है, फोटोन अब ऐसा फोटोन क्या है, एक्चुअली लाइट होता है। फोटोन क्या है, एक लाइट है। वो एनर्जी आके किसी भी एक मेटल पे स्ट्राइक करता है, तो मेटल पे स्ट्राइक करते वक्त वो बाहर से आ रहा है, कहीं से सनलाइट से आ रहा है, मानो सन से आ रहा है, तो उसे में कुछ एनर्जी लेके आता है। That energy is called photon energy and that energy can be given as H into nu.
अब ये तो आपका एनर्जी बन चुका है, ये न्यू एक्चुअल में होता है आपका फ्रीक्वेंसी। क्या होता है? फ्रीक्वेंसी होता है। सो यहाँ पे कांस्टेंट दिया गया, प्लैंक बाबा ने दिया है, अपने नाम पे ही दे दिए, तो उसको हम लोग बोलते हैं planck's constant। बात समझ में आया कि नहीं बोलो? तो ये planck's constant को हम लोग आगे लेके जाते हैं, तो h can be written as, देखो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, है ना, ये फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी को हम जानते हैं, फ्रीक्वेंसी मींस वन बाई टी, मतलब टाइम, टाइम पीरियड का इनवर्स होता है, तो इसका जो डायमेंशन होगा टी इनवर्स हो जाएगा। एनर्जी का भी हमें पता है, एनर्जी का क्या पता है, बोलो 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 जल्दी बोलो, M L two minus T two, ऐसा बोलते हैं ना, अरे बोलते हैं कि नहीं बोलो। ये हुआ। अब एच का वैल्यू आप निकाल सकते हो आराम से, एच इक्वल्स टू ई का डायमेंशंस डिवाइडेड बाई म्यू का डायमेंशंस हो गया M L two T minus two, और यहाँ से नीचे क्या हो रहा है, न्यू का है, इसका मतलब माइनस वन हो गया। फिर आपको बहुत ही आसानी से ये भी समझ में आ गया, एम के पावर वन है, एल के पावर टू है, टी के पावर माइनस वन है। हम्म, भाई और बहनों और मित्रों, आपको समझ में आया कि नहीं बोलो? आया ना, planck's constant भी आ गया। देखो बहुत आसान है, बहुत ही आसान है, मैं बता रहा हूँ, एक एक जो सवाल मैं आपको करा रहा हूँ बहुत ही अच्छा अच्छा सवाल है और आपको बहुत ही अच्छे से समझ में भी आ रहा होगा मेरे ख्याल से, है ना, आ रहा है ना, हाँ या ना बोलना। अब ये एक सवाल है, मैं आपको बताता हूँ, ये पूछते हुए मेरे को शर्म आ रहा है, क्यों? क्योंकि ये बहुत आसान सवाल है <laughs> क्योंकि आपको मैं इतना समझा दिया तो ये आप खुद ब खुद कर सकते हो। फिलहाल मैं करके देता हूँ, कोई शक वाली बात नहीं है। यहाँ पे एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है जो आपको दिख रहा है, find the dimensions of dimensional formula for alpha beta. Here t is the time, f is the force and v is the velocity and d is the distance. इतना हमें पता है। हमें चाहिए अल्फा एंड बीटा का डायमेंशन। देखो हमें कोई भी डायमेंशन निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें एक चीज जानकारी है जो principle of homogeneity, ये जानते हैं। principle of homogeneity का एक पॉइंट आया था कि राइट हैंड साइड का जो डायमेंशन होता है वो लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन के बराबर होता, ये तो हम जानते हैं। दूसरा जो हम लिखते हैं, एक, एक चीज हो गया ये वाला टर्म, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरा हो रहा है हम अगर किसी चीज को ऐड कर रहे हैं या सबट्रैक्ट कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में ये दोनों टर्म का जो डायमेंशन है वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो ये दोनों पॉइंट से आपको एक चीज तो समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। क्या समझ में आया, किसी को कुछ समझ आया? देखो मैं बताता हूं आपको क्या क्या समझ आया। अब मैं बोल सकता हूं इसका डायमेंशन इसका डायमेंशन बराबर है, बात समझ में आता है। साथ साथ में इसका भी डायमेंशन इन दोनों का डायमेंशन जैसा ही है, क्यों? क्योंकि ये लेफ्ट साइड में है, ये कहां पर है, लेफ्ट साइड में, और ये दोनों तो समेशन में है। तो मैं लिख सकता हूं F V equals to dimension of beta divided by x square equals to dimension of alpha divided by t square. तो एक एक करके मैं लिख देता हूं, ये एफ फोर्स है और v is the velocity. ये विस्कस फोर्स मत समझ लेना भाई, उसमें अलग था, पता चला विस्कस फोर्स करके ये कर रहा है, दोनों है ना।
तो फोर्स का जो देखो ये एफ बी का हम लोग क्या लिखते हैं, एफ इंटू वी, ये फेसबुक नहीं है। <laughs> तो एफ का क्या होता है, M L T minus two, और वेलोसिटी क्या होता है, एल माइनस टी वन, ऐसा होता है। देखो एम एल टू हो जा रहा है, टी माइनस थ्री हो जा रहा है, वही डायमेंशन, वही डायमेंशन किसके बराबर है, beta divided by X square, beta का dimension divided by X square का डायमेंशन, और एक्स स्क्वायर का डायमेंशन क्या है, एल टू है। तो ये साइड में मल्टीप्लाई होके जाएगा, ऐसा लिख सकते हैं बीटा का डायमेंशन है वो फोर है और इधर से माइनस टी टू। अरे ये होगा कि नहीं बोलो, इतना हुआ। अल्फा का भी लिख सकते हो क्योंकि अल्फा का वही सेम डायमेंशन है, alpha divided by T square का डायमेंशन इक्वल्स टू, ऐसा बोल सकते हो एफ बी का डायमेंशन है, तो अल्फा का जो डायमेंशन होगा वो क्या होगा, एफ बी का जो डायमेंशन है ये हो गया आपका एफ बी का डायमेंशन, ये क्या है, एफ बी का डायमेंशन है, ये एफ बी का डायमेंशन के साथ टी को मल्टीप्लाई कर लेने का, M L square T minus three ये हुआ, हाँ, और यहाँ पे आप क्या लिखोगे, टी का टू हो जा रहा है, तो M L two minus T one. अब बच्चों एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है कभी-कभी मैं गलती कर लूँ यहाँ पे कैलकुलेशन में, अब थोड़ा ध्यान में रखना है, अब थोड़ा चेक करना उसको सही से, अगर कोई दिक्कत हो रहा है तो आप, अ, मेरे को कमेंट करके जरूर बता देना, सर का गलती मिल गया, सर का गलती मिल गया <laughs> तो जरूर कमेंट करके बता देना, है ना, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, मैं बुरा भी नहीं मानूँगा। दूसरा सवाल इसमें देखते हैं, ये बाप रे ये पूछ के भी मेरे को दोबारा शर्म आ गया, कोई बात नहीं मैं तुम्हारे लिए शर्म झेल लेता हूँ। अल्फा इक्वल्स टू यहाँ पे पता है ये दिया हुआ है, alpha equals to F divided by V square sine beta T, where v is the velocity, f is the force, t is the time. Find the dimensions of alpha and beta. Okay, एक चीज आपको मैं बता देता हूँ, अगेन principle of homogeneity से हमें एक चीज पता चला था कि यहाँ पे जो साइन का टर्म्स होता है या कॉस का टर्म्स होगा या एक्सपोनेंशियल टर्म होगा या आर्गुमेंट के साथ भी वो डायमेंशन है। क्या बात समझ में आ रहा है? तो ये हमारा हो गया डायमेंशन लेस है, डायमेंशन लेस तो ये है, साथ साथ में उसका जो बीटा इंटू टी है वो भी डायमेंशन लेस है, वो भी क्या है, डायमेंशन लेस है। डायमेंशन लेस है तो उसका वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। अरे लिख सकते हैं, dimension to the power zero means what, बात खत्म। तो बीटा को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई टी, इसका मतलब टाइम का है तो ये इनवर्स हो गया, तो बीटा का डायमेंशन तो हमें पता चल गया। अब जरा ध्यान से देखना है, अल्फा का dimension left hand side and right hand side वाला वही बात यहाँ पे L H S equals to R H S, तो एल एच एस मतलब अल्फा का dimension equals to F divided by V square का डायमेंशन, एफ का भी क्या है M L T minus two, V square का क्या है एल टी इनवर्स, तो यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर सकते हैं यहाँ पे, अरे कर सकते हैं कि नहीं बोलो, तो ये कर लिए। तो देखो एम एल माइनस वन और टी यहाँ पे है ही नहीं, टी तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसका वैल्यू आता है। तो यहाँ पे अल्फा एंड बीटा का भी आंसर आ गया। देखो एक लाइन में खत्म हो गया, इसीलिए मैंने बोला था शर्म आ गया था मेरे को। अरे आया नहीं बोलो, समझ में आ गया ना। तो आगे देखते हैं और भी कुछ सवाल है या लिमिटेशन में पहुँच जा रहा है। तो यहाँ पे देखो हमें लिमिटेशन, मैंने जैसे ये ये जो मैंने क्वेश्चंस कराया था ये बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करा देगा। यहाँ पे जो भी मैंने क्वेश्चन कराया सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करा देगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो। हम्म। अब यहाँ पे हम पहुँचते हैं लिमिटेशन ऑफ dimensional analysis. एक चीज हमें बता देता हूँ, हर चीज का एक लिमिट होता है, हर चीज का क्या होता है, एक लिमिट होता है, अपना औकात होता है, इससे बाहर वो जा नहीं पाते हैं, है कि नहीं बोलो। अरे समझ आ रहा है ना। अब अभी मेडिकल में जाके किसी को ऑपरेशन नहीं कर सकते हो, या फिर आप आईआईटी में जाके अभी किसी बड़ा एक्सपेरिमेंट प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हो फिलहाल, क्योंकि आपका इतना नहीं हुआ, आपका लिमिट अभी इलेवन ट्वेल्व तक ही है। उसके बाद आप एंट्रेंस क्लियर करोगे तो आईआईटी में जा सकते हो, मेडिकल में जा सकते हो, उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। सो पहला लिमिट होता है उसका, मैं तो मैग्नीट्यूड पे डिपेंड नहीं करता। मैं किस पे डिपेंड नहीं करता, मैग्नीट्यूड पे डिपेंड नहीं। मैग्नीट्यूड कुछ भी हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे वो ये dimension analysis में हमने देखा था, ये डायमेंशनली करेक्ट है, कोई भी एक एक्सप्रेशन, कोई भी एक रिलेशन, कोई भी इक्वेशंस करेक्ट हो सकता है डायमेंशनली, बट इसका मतलब ये नहीं कि मैथमेटिकली भी करेक्ट है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं, S equals to U T plus half A T square, मैं ये बोलता हूं ये डायमेंशनली भी करेक्ट है, साथ साथ में मैथमेटिकली भी करेक्ट है, आप बोल सकते हो। अगेन उसके साथ साथ डायमेंशनली करेक्ट मैं ऐसा लिखता हूं U T minus one by three A T square. अगर मैं ऐसा लिखूं तो मेरे को बताओ ये करेक्ट है क्या? आप खुद बोलोगे सर ये गलत है, आप खुद बोलोगे क्यों? क्योंकि ये डायमेंशनली करेक्ट है but mathematically not correct, mathematically ये करेक्ट नहीं है। इन द मीन टाइम ये आप बोल सकते हो ये वाला डायमेंशनली करेक्ट है, मैथमेटिकली भी करेक्ट है। तो यहाँ पे dimension analysis हमें ये चीज नहीं बता सकता है, किसी का मैग्नीट्यूड नहीं बता सकता है ना। तो ये चीज आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। दूसरा, जो कांस्टेंट का कोई डायमेंशंस नहीं होता है, the constant which have no dimensions can not be deduced by dimensional analysis. हम उसको निकाल ही नहीं सकते dimensional analysis से। बात समझ में आ रहा है? निकाल ही नहीं सकते भाई, उसमें क्या है? बात समझ आया? जैसे कि आप बोल सकते हो यहाँ पे, जैसे मैंने पहले भी बोला था, ये मानो कि मैंने ऐसा बोला t इक्वल्स टू, हमने जानते हैं two pi L divided by G, और इस टू पाई की जगह मैं इस, ये तो डायमेंशन लेस ही है, तो मैं इसके जगह टू भी लिख सकता हूं, इसके जगह मैं फाइव भी लिख सकता हूं, इसके जगह मैं साइन थीटा भी लिख सकता हूं, इसके जगह मैं लॉगरिथमिक फंक्शन भी लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि वो डायमेंशन लेस ही है। उसने कुछ बताया ऐसा? नहीं बताया, हम डिड्यूस कर ही नहीं सकते।
हम लोग डिड्यूस एक्सपेरिमेंटली इसको करेंगे। जो टू पाई का वैल्यू है मैंने यहाँ पे आपको बताया, ये जो टू पाई है मैंने यहाँ पे लिखने का कोशिश करा था और जो जो मैंने चीज बताया ये dimensional analysis से हम नहीं कर पाते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे टी इक्वल्स टू मैंने ऐसा भी लिखा था ना जब रिलेशन निकाला था, तो इस सिचुएशन में ऐसा के लिख दिया था और साथ में बोला था बाय एक्सपेरिमेंट हम इसका वैल्यू टू पाई जानते हैं, ये बताया था ना। तो यही चीज है, अगर पुराना वीडियोस आप देखना चाहते हो तो आई बटन क्लिक करके उसको देख लेना, उसमें क्या है आपको समझ में भी आ जाएगा, बहुत मजा आ जाएगा, मैंने पढ़ाया है ना। तो इसमें तीसरा जो, अ, लिमिटेशन है उसमें क्या है, dimensional analysis हम तब कर सकते हैं अगर सारे के सारे रिलेशन ये प्रोडक्ट फॉर्म में है या फिर पावर फॉर्म में है। जैसे मैं बता देता हूँ, जैसे हम मैं, मैं इसमें देखो, आ, इसमें dimensional analysis में जैसे कोई भी एक डायमेंशन है, ऐसा एक Physical Quantity है x to the power a and y to the power b, ऐसा टाइप का है, तो मैं इसको ऐसा बता सकता हूँ, ऐसे ही बता सकता हूँ, इसका एक्सप्रेशन मैं कर सकता हूँ। अगर इन द मीन टाइम अगर a इक्वल्स टू ऐसा दिया हुआ x प्लस वाई, तो इसमें गड़बड़ हो जाता है <laughs> कि नहीं, इसमें गड़बड़ हो जाता है, कोई रिलेशन नहीं बता सकता, ये सिर्फ प्रोडक्ट एंड उसके पावर होगा तब ये बता सकता है। इवन चौथा पॉइंट ये भी बता रहा है, does not cover the expression containing trigonometric function, expansion, जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो गया, लॉगरिथमिक फंक्शन हो गया, वो नहीं बता सकता। dimensional analysis के हेल्प से हम कुछ नहीं कर सकते, उसमें ट्रिगोनोमेट्रिक डायमेंशन लेस हो जाता है तो हम इसका वैल्यू निकाल नहीं सकते है ना। तो यहाँ पे ये चीज आपका, ये जो चार मैंने आपको, अ, लिमिटेशंस बताया, ये आपको board as well as competitive exam में भी इंपॉर्टेंट है, board as well as competitive exam, अब जेईई NEET का भी बात कर रहा हूँ, इसमें भी इंपॉर्टेंट है। तो बोर्ड के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपको पूछ लेगा, दो क्वेश्चन दो मार्क्स का है ना। तो ये चीज आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। उसके बाद हमें कुछ चीजें पढ़ना है, जैसे आप एसआई प्रीफिक्स हो गया। एसआई प्रीफिक्स जैसे कि आप सुना ही हुआ, जब बाजार में जाते हो बोलते हो चाचा या मामा या भैया आप दो किल-, किलोग्राम आलू दे दो, ए, दो, दो ऐसा ऐसा कुछ भी आप बोल सकते हो, तीन की किलोग्राम बोल सकते हो, या किलोमीटर मैंने ट्रेवल करा है, ऐसा ऐसा बोलते हो। तो ये जो सामने आप लगाते हो ना किलो समथिंग या मिलीमीटर समथिंग, सेंटीमीटर लगाते हो या मिलीलीटर लगाते हो, मिलीग्राम लगाते हो, ये जो मिली किलो सेंटी ये सब आगे जो भी, जो भी एक यूनिट, कोई भी एक सिस्टम में आप किसी यूनिट को लिख रहे हो, उस सिस्टम के से पहले, उस यूनिट से पहले आप कुछ एक चीज लगा देते हो, दैट चीज इज कॉल्ड प्रीफिक्स। बात समझ में आ रहा है? और वो चीज एक्चुअल में ten to the power something होता है। जैसे हम लोग जो एसआई प्रीफिक्स है we used for power of ten to manage very large and very small quantity. किसी भी एक वेरी बड़ा, बहुत बड़ा क्वांटिटी है, बहुत ही छोटा क्वांटिटी है, with specific system of unit में हम लगाते हैं इसको। जैसे मैं आपको बता देता हूं, मैग्नीट्यूड ऑफ किसी भी Physical Quantity ये क्या करता है, वेरी करता है over a large wide range पे करता है, लार्ज रेंज पे करता है। जैसे एक हो सकता है वेरी स्मॉल और एक हो सकता है बहुत ही बड़ा। Physical Quantity कोई भी हो सकता है। जैसे मैं वेरी लो में बोल लेता हूं, अब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन 9.1 into ten to the power minus thirty one K G, अरे है कि नहीं बोलो, इतना है। अगर उस साथ साथ में अगर वेरी हाई का वैल्यू मैं लिख देता हूँ, मास ऑफ अर्थ अगर बोल लूँ मैं, मास ऑफ अर्थ क्या होता है, मास ऑफ अर्थ आप जानते हो ना, six into ten to the power twenty four K G. अरे है कि नहीं बोलो, ये बहुत बड़ा है। अगर सिक्स के बाद आप चौबीस जीरो लगा दोगे तो आपका पेज ही खत्म हो जाएगा और काउंटिंग में भी अब दिक्कत हो जाएगा। बात समझ में आया कि नहीं? और यहाँ पे जो मैंने ten to the minus thirty one मतलब पॉइंट डेसिमल के बाद और जीरो जीरो लगा लगा के थर्टी वन जीरो लगाओगे फिर लगाओगे तो ये बहुत गड़बड़ हो जाता है। तो इस सिचुएशन में हम ten to the power something लिख देते हैं ना। या फिर आप देख सकते हो अर्थ का जो रेडियस है, अर्थ का रेडियस क्या होता है, देखो अर्थ का रेडियस मान लो six four into ten to the power sorry sixty four hundred होता है किलोमीटर, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं six four zero zero into one thousand kilometre, one thousand metre, क्योंकि ये किलोमीटर को मैं मीटर में कन्वर्ट करा सकता हूँ। ये बात है ना, ten to the power three बोल सकता हूँ। या फिर आप उस द मेन टाइम आप डायमेंशन ऑफ कोई एटम बोल सकते हो, इस approximately ten to the power minus ten metre हो रहा है तो उसको हम लोग वन एंगस्ट्रॉन्ग बोल सकते हैं। अरे है कि नहीं बोलो? तो ये सारे चीज एक्चुअल में क्या है, प्रीफिक्स हो रहा है। और हम प्रीफिक्स एक्चुअल में मैनेज करने के लिए, उस क्वांटिटी को मैनेज करने के लिए, बहुत बड़ा है या बहुत छोटा है उसको मैनेज करते हैं ten to the power something लिख के, और फिर हम लोग इसको बोलते हैं प्रीफिक्स एंड सफिक्स। तो यहाँ पे इस टेबल में मैंने आपको बहुत सारे ऐसा टर्म मैंने बताया, जैसे देखो ten to the power eighteen को हम लोग एग्जा बोलते हैं, फिर टेन टू the power fifteen को पेटा बोलते हैं, टेन टू the power twelve को टेरा बोलते हैं, टेन टू the power nine को गीगा बोलते हैं। उसका जो भी आप सिंबल याद रखना, giga, ten to the power six को मेगा बोलते हैं, उसका एम होता है, टेन टू द पावर आप थ्री को हम लोग क्या बोलते हैं, किलो बोलते हैं। ये जो तीन टर्म है टेन टू the power nine से टेन टू द पावर थ्री बहुत ही ज्यादा यूज होता है। जैसे आप, आप कॉमन लाइफ में भी यूज करते हो, जैसे आप मोबाइल दबा, अरे मेरा तो ये डाटा है उसका प्लान कितना है, वन पॉइंट फाइव जीबी का है, मतलब गीगाबाइट का है। आप बोल सकते हो मेरे पास पाँच सौ एमबी बचा हुआ है, मतलब अब मेगाबाइट बचा हुआ है। या कितना आपका डाउनलोडिंग स्पीड है, आप बोलते हो कि पाँच सौ, पाँच सौ के बी पी एस हो रहा है या सौ के बी पी एस, या उसका नेट बहुत ही गंदा है, सत्तर के बी पी एस चल रहा है, तो ऐसा बोलते हो ना आप। तो ये सारे चीज एक्चुअल में क्या है, एक्चुअल में क्या है, वो प्रीफिक्स है। और आप गीगाबाइट जी भी बोलते हो ना, जी उसका सिंबल है। बात समझ में आ रहा है? तो ये चीज है। लेकिन आपको थोड़ा याद रखना है टेन टू the power fifteen से, टेन टू the power fifteen से आपको याद रखना है टेन टू the power three तक। वो बाकी तो आपको पता ही होता है, टेन टू the power three को हम किलो ही बोलते हैं। फिफ्टीन से आपको थोड़ा याद रखने का कोशिश करना, और उसका सिंबल साथ में कैपिटल जो भी हो रहा है यहाँ पे कैपिटल लेटर से ही हो रहा है। यहाँ पे देखो कैपिटल किलो तक कैपिटल हो रहा था। उसके बाद जो टेन टू द पावर, टेन के पावर यहाँ पे निगेटिव साइंस है, निगेटिव साइन देख लो, यहाँ पे minus one, minus three, ten to minus three को हम मिली बोल रहे हैं, ten to the power minus six को माइक्रो बोल रहे हैं, ten to the power minus nine को नैनो बोल रहे हैं, जो नैनो गाड़ी वाला हो गया, नैनो सिम हो गया, टेन टू माइनस टू को पिको बोलते हैं, और टेन टू द पावर फिफ्टीन को फैमटो बोलते हैं, फैमटो बोलते हैं। ये सारे चीज आपको सिंबल के साथ साथ आपको याद रखना है। जैसे मैंने बोला म्यूसी, इसका मतलब माइक्रोकुलम है, ये क्या है, माइक्रोकुलम हो रहा है, या ऐसा लिखा मैंने माइक्रोफेराडे है। तो ये सारे चीज आपको देखना है। या मिली लीटर मैंने लिख दिया, बात समझ में आ रहा है, या एफ एम लिख दिया तो फेमटोमीटर हो गया, बात समझ में आ रहा है। तो ये सारे चीज आपको याद रखना है। और प्रीफिक्स जो मैंने बताया ये आपको याद रखने का थोड़ा ट्राई करना, आपको जरूरत पड़ता है। और यहाँ से जो टेन टू द पावर माइनस वाले हैं, नेगेटिव सिंबल्स है, तो यहाँ से आपको ten to the power minus three से फिफ्टीन तक ही आपको याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद रख लेना है, ठीक है। तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया। जो अभी अगले लेक्चर में हम लोग JEE एंड NEET का जो प्रीवियस सवाल है, प्रीवियस सवाल हम कुछ करेंगे ताकि आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप हो जाए। तो अगले लेक्चर पे हम मिलेंगे और इस लेक्चर को एंड तक देखने के लिए आपको थैंक यू सो मच, क्योंकि आपका ही फायदा होने वाला है। और JEE एंड NEET का जो भी प्रिपरेशन होगा, JEE एंड NEET का जो भी प्रीवियस ईयर का सवाल होगा वो मैं आपको कराते रहूंगा। और JEE एंड NEET का एक्चुअली पॉइंट ऑफ व्यू से मैं पढ़ा रहा हूँ, सही से बोला जाए तो बोर्ड का तो है ही, क्योंकि मैं बताता हूँ बोर्ड एंड NEET का अगर आप JEE एंड NEET का अगर प्रिपरेशन आप अच्छे से कर रहे हो तो बोर्ड अपने आप निकल जाएगा। मैं बोल रहा हूँ आपको, बार बार बोल रहा हूँ, और मैं आपको यहाँ से लिख के बता रहा हूँ, ये समझा रहा हूँ, आप साथ साथ में नोट्स भी बना दे जाइएगा, अपना नोट्स ही बेहतर होता है। आप खुद नोट्स बनाओगे तो बहुत ही ज्यादा बेहतर है। मैं नोट्स बनाने का तरीका भी बताऊंगा, आने वाले कुछ दिनों में बता दूंगा, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, है ना। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले लेक्चर पे, तब तक खुश रहिएगा, टेक केयर, बाय बाय।